सो हम लोग अभी निकल रहे हैं कोड़ी बीच के लिए सो यहां पर हम लोग फटा फट से रेडी हो चुके हैं मेर के लाइद है जी गलresse मेरा मेरा बड़कु मेरा फोल्ले बार हो पहां है जोर्य हो सिस्टर के साथ रेडी थे चुटकु और अम आने वाला है बड़कुरा बड़कु थे रेडी हो चुका पर हमें अपना कार में शूज को लाया है तो लेस्ट तो अब भी हम लोग रूम चेकआउट लिये हैं और हम लोग डिर्क लिए अभी कार में बैठेंगे और इसके बाद आप निकल जाएंगे पूरी बीच के लिए जो कि जहां पर में है वहीं पर जाएंगे वहांपर इसारा सेफटी का अर्इंच्मेंट वगरा रहता है और यह साइट जो है यहां से अप देख सकते हो हो गूम सकते हो बट यहां पर आप नहां वगरा Hydra सकते हो पानी में नहीं जा सकते हो क्योंकि यहां पर अलाव नहीं किया गया है तो अभी हम लोग निकल रहे हैं उसके बाद पहले नास्ता करेंगे देन इसके बाद पूरी बीज जाएंगे तो कंटिन्यू करें तो यहां पर मेरी बहन का चपल तूट चुका है और अभी हम लोगों को जाना भी है तो हम लोग वही सोच रहे हैं कि क्या करेंगे बट हम लोग बोले चला लेंगे क्यूकि कार में ही बैठके जाना है और चलना नहीं तो कार में खुल के रख देंगे बाकी ऐसे जगब बिना ही चपल के जाना पड़ेगा क्योंकि और कोई आप्शन नहीं अगर कोई से लाने वाला मिला तो देख लेंगे बहुत जूब है विकार धूनेशवर पूरी की गरने जो होती है ना बहुत ही लेक्स लेवल हम कैसे बहुत मस्ते हैं निकल चुके हैं बहुत मस्ते निकल चुके हैं नहीं हम लोग निकल चुके हैं और अभी हमारा कार आएगा और कार में बैठके मैं जा रही है मैं जा रहिए मैं जा रही है आपको शनी का वाए गुए यह जो पूम काचाया जो गोतफ उदर तुमा आगे जा ओ लली तुमा आगे जा जो अब ही हम आचोगे अधर के अंदर अब हम सारी खिल के दर्माज़ा बंद करके एसी स्टार्ट को चुछता है जो पर इस होट हो रहा है जाब लोग एतनी होट लडगीया जारी है नाइज जारी है अब अचाओ तेरी ममी मुझे कुछल दी रहा है तेरी ममा बहुत मुटी है नहीं मेरी ममी बहुत मुटी है तो अभी हम लोग चलते हैं पूरी और वही पे मिलेंगे तो स्टे टून जारी है समय के जारी है तो स्टे टून तो यहां पर हम लोग उतरे हैं ब्रेट फास्ट के लिए तो हम लोगों ने जब उतर के वहां गए तो फिर वहां पर पता चला कि यहां पर लॉंच मिलता है डिरेगली और ऐसे तो टाइम हो चुगा था लॉंच का बट कि हमने ब्रेकफास्ट पर नहीं किया था तो फिर हम लोग नेक्सट डेस्टनी की तरब गए जहां पर थोड़ा बहुत नास्ता का था मतब स्टिल रिमेनिंग था वहां पर तो हम लोगों ने वहां पर गए और नास्ता कि यह दन इसके बाद हम लोग वहां से निकल गए तो टारीक अम लोग पूरी पहुँच चुके हैं और यहां का नजारा वीव बहुत ज़्यादा गजब का है यहां पर बहुत ज़्यादा हवा चल रही है और बहुत ही हुमिडिटी भी है चिपचिप गर्मी है धूपी काफी ज़्यादा है और हम लोग तो कुछ अपना लगए जो अगरा लेके नहीं आए थे सब होटल पर है और हम लोग बस ऐसे ही आ गए थे तो यहां पर मैं आ गई हूँ और बाकी सारे लोग आ रहे है तो यहां पर मैं थोड़ा सा शूट अगरा करने के लिए पर सिल रहते चपल तो हम लोग नहीं सिल वाया हमाँ पर खड़े हो के बहुत ज़्यादा गर्मी थी लेकिन चपल हम लोग सोचे थे लेके जाएंगे बिकॉस जो बालू था वह बहुत ही ज़्यादा गरम था तो पैस जल जाएगा इस सामने एक सौप पर मुझे संग्लास तो मैंने सुचा कि संग्लास तो मैं लेके आई नहीं तो यहां से ही बाय कर लूँ तो यहां पर बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मिल रहे थे जो की अंडर 120 मिल रहे थे बट मैंने बोला कि 20 रुपेस आप लेस करो तो उन्होंने मुझे 100 रुपीस में देने के लिए तय जाईया फो जाए तो मिल रख़वो जल तो मैंने बैन ह去了 compute no ढह दो हो बचले में अवरीश कर दोईश कर दो हुआ है घुद आएש झाल झाल करतोल हैं तो कहां अधिक्त रमीं भाह का अधिकत माज़ प्रॉचाब कर त दूका दूका कारें तो खोंगे माही फ्रस्टेश हैं तो फाइनली हम लोग पहुंच गए अपने होटल विकाज हम लोग वहाँ पर फोन रख दिये थे सारा कार पर क्योंकि पानी में हम लोग अच्छे से इंजॉई नहीं गर पाते फोन लेके तो अपने वहां रख दिये देन सी बात पर अच्छे तरीके से इंजॉई करके फिर ह मूटल पर चेक इंड कर लिए और मैं दूबारा और पूरी नहीं आँगा बहुत दूबारा मैं तो फिर से जाओंगा मैं तो फिर से नहीं जाओंगी क्योंकि मेरे पैर का हाग कोई देखेगा ना तो डर जाएगा कि में तो जाओंगी कि मेरे पैर का हालत यह दिखिए इतने ज्यादा खराब है कि कॉट्स लग गया है कि यह यहां देखूंग